नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का मेरे चैनल पे किचन खुराना वे लवशब जब भी गेस्ट घर पे आते हैं तो पनीर की ही सब्जी बनानी पड़ती है तो चलिए आज कुछ नया ट्राइ करते हैं तो बनाते हैं एक गलीशेस सी मटर और मखाना की सब्जी चैनल पे नया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे बैल आइकन पे प्रेस कर दीजे ताकि आपको सभी रेस्पी का नोटिफिकेशन मिलता रहे और एक प्यारा सा लाइक तो बनता ही है तो चलिए बढ़ते हैं रेस्पी के तरफ मैंने एक नॉस्टिक पैन ले लिय है मैंने इसको ratios भी कर सकते हैं पर यहां पर मैं घी में रोस्ट कर रही हूं क्योंकि इसका अच्छा सा अब आएगा फिर सबजी में तो इसको हमने रोस्ट कर लीना है जब chef कि यह अच्छे से क्रंची ना हो जाएं यह देखिए काफी अच्छे से क्रंची हो चुके हैं यह अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ठंडे हो जाएं तो चलिए मैंने पैन ले लिया है अभी इसमें आड़ करेंगे ओएल यहां पर मैं ओयल ले लिया है ओयल जैसे ही गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले जिसमें बड़ी इलाईची तालचीनी का टुकड़ा लॉंग और तेज पत्ता और एक छोटा चमच जीरा इनको हमने अच्छे से ओयल में सौते कर लेना है जैसे एक प्याज यहां पर मैंने प्याज को बारीक चौप करके लिया है इसको भी हमने अच्छे से सौते कर लेना है जैसे ही इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इसमें हम एड़ करेंगे जिंजर गार्ली का पेस्ट यह चमच लिया है मैंने जिंजर गार्ली का पेस्ट इसको भी अच्छे से हमने mix कर देना है और अच्छे से सौत्य कर लेंगे अभी हमारा यह हो चुका है इसके बाद डालेंगे हरी मिर्ची स्वाद के अनुसार और सबजी को richness देने के लिए इसमें मैं डाल रही हूं काजू 10 से 12 काजू के पीस लिए है मैंने और इसको भी हमने इसमे डाल देना है कलर काफी चेंज हो चुका है अभी तो इस वक्त हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्योरे तीन बड़े टमाटर लिए हैं मैंने और उसकी प्योरे बनागे ले ली है इसको हमने अच्छे से mix कर देना है इससे जो है इसकी gravy काफी अच्छी बनेगी अच्छे से चलाते हुए mix कर देना है और तब तक हमने इसको भूनना है जब तक कि इसमें से oil release ना हो जाए तो काफी अच्छा color आ गया है अब इसमें डालते हैं कुछ spices सबसे पहले जाएगा नमक आदा चोटा चमच हल्दी का पाउडर थोड़ा लाल मिर्ची का पाउडर क्योंकि इस पुना हुआ जीरा एड़ कर रही हूँ उसके बाद हम सभी मसालों को अच्छे से mix कर देंगे ताकि flavor अच्छे से जो है हमारा तड़के में mix हो जाए एड़ कर रही हूँ थोड़ा सा पानी अच्छे से mix कर लेते हैं इसको चला के काफी creamy texture की यह सबजी हमारी बन के तयार होएगे इससे मसाला हमारा काफी अच्छे से cook हो रहा है तो इस वक्त हम इसमें आड़ करेंगे मटर यहाँ पर मैंने एक कप मटर लिया है और मटर को हमने मसाले में तब तक भूनना है जब तक कि यह tender ना हो जाए यह देखें काफी अच्छा सा कलर है अब इसमें डालेंगे हमारे भूने हुए मखाने मटर जैसी थोड़े से tender हो जाएंगे उस वक्त हमने इसमें मखाने को एड़ कर देना है अच्छे से mix कर लेंगे तो इस वक्त आपने इसकी consistency देख लेनी है अगर तो जादा थिक है तो इसे हिसाब से आप पानी को एड़ करना है तो यहाँ पर मैंने आदा कप पानी एड़ किया है क्योंकि इसकी जादा ग्रेवी नहीं मैं बना रही हूँ तो आपने इसकी consistency चेक कर लेनी है उसे हिसाब से ही पानी को हमने आड़ करना है अभी इस वक्त इसमें आड़ करेंगे कसूरी मेथी एक छोटा चमच जाएगा इसमें अच्छे से mix कर देंगे ताकि फ्लेवर अच्छे से इसमें mix हो जाए और जब हमारी कुक हो जाएगी सबजी तो हमने इसमें आड़ करनी है क्रीम फ्रेश क्रीम का इस्तिमाल कर रही हूँ यहाँ पे मैं तो यह जो क्रीम है इस सबजी को और भी रिच बना देगी क्रीमी टेक्स्टर देगी अच्छे से mix कर देते हैं इससे एक प्यारा सा कलर भी आ जाएगा और इसमें डालेंगे हम कटा हुआ हरा धनिया इस बाकत का धियान लखना है जब आपने क्रीम डालनी है तो सबसे last में ही डालनी है जब हमारी सबजी अच्छे से कुख हो जाएगी क्रीम डालने के बाद हम इसको जादा देर नहीं पका सकते हैं तो इस अब हमारी सबजी जो बन चुकी है सर्विंग के लिए बिल्कुल रडी है तो चलिए सर्विंग के लिए मैंने एक बोल ले लिया है अब इसको इसमें ट्रांसफर कर देते हैं तो ये हमारी मटर मखाना करी बनके बिलकुल तयार है उपर से गानिश करेंगे इसको थोड़ी सी फ्रेश क्रीम के साथ और इसमें रखेंगे कटे हुए हरे धनिये के पत्त सजाने के लिए तो ये हमारी मटर मखाना करी बनके तयार है दोस्तो आपको ये मेरी रेस्पी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजे थैंक यू फॉर वाचिंग मैं चैनल हाव ग्रेट डे